नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे नए वीडियो में। अगर आपके घर में पैसों को लेकर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, कर्जा बहुत बढ़ गया है, या आपकी दुकानदारी नहीं चल रही है, या फिर आप बीमारियों से परेशान है, तो ये वीडियो आपके लिए है। धतूरे के फूल को लेना है। धतूरा महादेव को बहुत प्रिय होता है। तो दोस्तों, एक धतूरा का फूल लेना है और उसे एक दिशा में रखना है, जिससे आपके घर में माता लक्ष्मी का वास हमेशा बने रहेगा। लेकिन कैसे करना है, इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों, आपको एक धतूरे का फूल लेना है और उस धतूरे फूल को लेकर प्रदोष के दिन प्रदोष काल में महादेव के मंदिर जाना है और महादेव का ध्यान करते हुए शिवलिंग के पास खड़े होकर उस धतूरे फूल को शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है। जब आप धतूरे फूल को समर्पित करेंगे तो ध्यान दीजिए, जो धतूरे फूल की डंडी होगी वो डंडी आपके विपरीत दिशा में होगी, ये आपको ध्यान करना है। इसके बाद आपको एक लोटा जल महादेव के नाम से समर्पित कर देना है और इसके बाद ये धतूरा फूल जो आपने चढ़ाया है वो लेकर आप अपने घर आ जाइए। आपके घर में जहाँ तिजोरी है, जहाँ पैसे रखते हैं, वहाँ इस धतूरे के फूल को रख दीजिए। यदि आपकी दुकान है तो दुकान में भी रख सकते हैं। इससे आपके घर में हमेशा माता लक्ष्मी का वास बना रहेगा। तो दोस्तों, ये तब तक रखना है धतूरे का फूल जब तक एक प्रदोष पूरा हो जाए। तो दूसरे प्रदोष पर फिर से इस उपाय को करना है और धतूरे फूल को बदल दीजिए तथा पुराने धतूरे फूल को नदी या किसी पेड़ वगैरह के नीचे डाल दें। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और दोस्तों को शेयर करें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें, जिससे नए वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके।